चिन में उइगर मुसलमानों पर हो रहे हैं अत्याचार के खिलाफ बोलने में मुसलमान देश इतने क्यों डरे हुए हैं? चीन में मुसलमानों की आन बान शान छीनी जा रही है और चीन की कट्टरता के सामने दुनिया भर के मुसलमान मोहन क्यों बैठे हैं? दोस्तों, चीन दुनिया का सबसे ज्यादा आबादी वाला देश है, जहां की कुल जनसंख्या लगभग 142 करोड़ है। यहां पर हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई और जैन धर्म को मानने वाले लोग बहुत कम हैं। यहां पर या तो लोग नास्तिक हैं या फिर बौद्ध धर्म को मानते हैं, लेकिन हैरान करने वाली बात यह है कि चीन में जहां और बाकी धर्म के लोग सुकून से रह सकते हैं, वहीं मुसलमान के साथ चीन का रवैया हैवानियत की सारी हदें पार कर चुका है। और ताज्जुब तो इस बात की है कि इनके ऐसे बर्ताव पर ना तो कोई भी इस्लामिक देश और ना ही पाकिस्तान कोई आवाज उठा रहा है। तो क्या चीन में रहने वाले अपने मुसलमान भाई बहनों का साथ यह इस्लामी देश छोड़ चुके हैं? आखिर क्यों चीन दुनिया के इस हिंसात्मक समूह से इतनी घृणा करता है और क्यों इस्लामी आकाओं ने चीन के मुसलमानों से मुंह फेर लिया? आखिर क्यों चीन मुसलमानों को इंसान नहीं समझता और बर्बरता की सारी हदें पार करके मुसलमानों के लिए हैवान बन चुका है? और आखिर कौन से हैं वह सात नियम जो चीन में इस्लाम खत्म करने के लिए बनाए गए हैं? अगर आप भी जानना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक पूरा जरूर देखिएगा। दोस्ती, स्वागत है आपका Mahadevkibhakti चैनल पर। आगे चलने से पहले अगर आप सच्चे सनातनी राम भक्त हैं तो इस वीडियो को एक लाइक करके कमेंट में जय श्री राम जरूर लिखें। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, इस्लाम के प्रति चीन की नफरत दिनों दिन बढ़ती ही जा रही है और चीन इस्लाम को मानने वाले बच्चे, बूढ़े और औरतों तक पर भी दया दिखाने को राजी नहीं है और लगातार उनका बहिष्कार कर रहा है। दैनिक भास्कर की एक रिपोर्ट के अनुसार इस्लाम को मानने वाले उइगर समुदाय के लोग चीन में मुश्किल से दो करोड़ के आसपास हैं और वे सभी यहाँ के बड़े और पश्चिमी क्षेत्र शिनजियांग प्रांत में रहते हैं। वही गुरु पूर्वी और मध्य एशिया में बसने वाले तुर्की जाति की एक जनजाति है। चीन दुनिया भर में चल रही इस्लामिक कट्टरता और आतंकवाद से सतर्क रहने के लिए यहाँ के मुसलमान पर इतनी कड़ी निगरानी रखता है। यहाँ ऐसे नियम बनाए गए हैं जो मुसलमान के इस्लाम को भंग करने के लिए काफी है। चलिए बताते हैं आखिर वह कौन से नियम है जिन्होंने चीन में मुस्लिम समुदाय का जीना मुश्किल किया हुआ है। दोस्तों, 2017 में चीन ने मुसलमानों को इस्लामिक नाम रखने पर पूरी तरीके से प्रतिबंध लगा दिया था। अब वहां कोई भी मुसलमान उनतीस तरह के विशेष मुसलमान नाम नहीं रख सकता, जिनमें मक्का, मदीना, हज, कुरान, मोहम्मद और इमाम नाम विशेष है।
इसके अलावा अक्टूबर 2021 में चीन ने एप्पल के ऐप स्टोर से पाकिस्तान में बनी हुई कुरान मस्जिद की एप्लीकेशन को भी हटा दिया था। इस ऐप में चीन से लगभग एक मिलियन सब्सक्राइबर्स थे और लोग इस टाइप की ऐप के मदद से कुरान पढ़ते थे। चीन का कहना था कि इस ऐप में उन्हें स्टेटमेंट मिले हैं जो इस्लामी कट्टरता को बढ़ा रहे थे, इसीलिए इस ऐप को चीन से हमेशा के लिए प्रतिबंधित कर दिया गया। अप्रैल 2016 में चीन ने अपने यहाँ पर उइगर मुसलमानों के लिए पब्लिक प्लेस में लंबी दाढ़ी बढ़ाकर चलने भी प्रतिबंध लगाया और नियम बनाया कि अगर कोई मुसलमान लंबी दाढ़ी रखकर पब्लिक प्लेस जैसे रेलवे स्टेशन, बस स्टेशन, हवाई अड्डा, स्कूल या फिर सिनेमा घर में जाता है तो उसे वहां एंट्री नहीं दी जाएगी। 2015 में चीन ने मुसलमान महिलाओं के चीन और सिजिया में बुर्का पहनने पर भी प्रतिबंध लगा दी और नियम बनाया कि कोई भी मुस्लिम महिला अब पब्लिक प्लेस में बुर्का नहीं पहनेंगी, क्योंकि बुर्के की आड़ में पहचान छुपाकर आतंकवादी चिन्ह में घुस सकते हैं। इसी तरह साल 2016 में चीन ने वहां के सरकारी ऑफिसर, टीचर और बच्चों को रमजान के महीने में रोजा रखने पर भी बैन लगा दिया। अगर कोई रोजा रखता है तो उसे स्कूल और नौकरियों से निकाल दिया जाएगा। इसके अलावा चीन की कट्टरता की हद इतनी है कि साल 2016 से 2020 तक चीन में लगभग 8000 मस्जिदों को तोड़वा दिया गया। कुछ मस्जिदों के गुंबद हटाकर उन्हें चीनी मंदिरों की तरह बनाया गया, वहीं कुछ मस्जिदों को तोड़कर वहां पर पब्लिक टॉयलेट बनवा दिए गए। साथ ही 2018 में चीन ने सिजिया के हर एक एक मस्जिद और स्कूल में कुरान की तालीम बंद करवा दिया और वहां पर अब ना कोई इस्लामी बच्चा कुरान की तालीम ले सकता है और ना ही इस्लाम के बारे में जानने, समझने और रोजा रखने का प्रयास कर सकता है। कहा जाता है कि दूसरे विश्व युद्ध में नाजियों ने यहूदी पर जो अत्याचार किए, वैसा ही अत्याचार की उइगर मुसलमानों पर कर रहा है। चीन का उइगर मुसलमान समुदाय आज नर्क से भी बदतर जीवन जीने को मजबूर है। तुर्क मूल के ए चीनी नागरिक चीन की बाकी आबादी से काफी अलग है। इन लोगों की खुद की संस्कृति, खुद की भाषा है, लेकिन नास्तिक चिन्ह इन लोगों को विदेश से आए हुए आक्रमणकारी मानता है और इन मुसलमानों में बढ़ती हुई कट्टरपंथ से काफी चिंतित है, जिसके कारण चीन ने इनके ऊपर अमानवीय अत्याचार करने शुरू कर दिए हैं। चीन में रहने वाले उइगर मुसलमानों की 12 करोड़ आबादी को चीन उनकी धार्मिक मान्यताओं के मुताबिक जीने की अनुमति नहीं देता। आंकड़े बताते हैं कि चीन ने इस समुदाय के लाखों लोगों को जेल में रखा है, जहां इनके साथ बर्बर व्यवहार होता है और इनके अंगों को निकालकर बेच दिया जाता है।
चीन का दावा है कि इनमें से कि उइगर मुसलमान आतंकवाद में लिप्त पाए गए हैं। जब चीन में कई जगह बम ब्लास्ट और पुलिस पर हमला हुआ, तभी चीन की गुप्तचर एजेंसी को सूचना मिली कि अलकायदा आईएस के साथ मिलकर उइगर मुसलमान चाइना में जिहाद फैलाना चाहते हैं। तब से चीन ने इसे बेहद सख्ती से निपटा शुरू किया, जो पूरे विश्व में आतंकवाद से निपटने के लिए एक मिसाल पेश करती है। इसके बाद चीन में इन उइगरों के लिए एक डिटेंशन कैंप का निर्माण किया गया है, जहां उइगरों को कैद करके रखा जाता है। तो दोस्तों, ये थी आज की विशेष जानकारी। आपको कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताना। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं कल नया वीडियो के साथ। अभी के लिए आप सभी को हर हर महादेव।